आज के वीडियो में मैं आपको एक free online screen recorder टूल के बार में बताऊंगा जिसके मदस्या पीजिली अपनी computer screen को record कर सकते हैं चाहे आप content creator हों, सिच्चक हों या बस अपनी knowledge को share करना चाहते हों यह हर चीज में आपकी help करेगा जैसे की tutorials या presentation आधी को record करने में तो आईए जानते हैं इसके बारे में, नमश्कार दोस्तो, मेरा नाम है अनेल और आप सभी देख रहे हैं टेक्चे वीटूब चैनल, आज के वीडियो में मैं आपको एस तिंकर के free online screen recorder टूल के बार में बताऊंगा जिसका use आप engaging video content बनाने में, software tutorials को record करने में, product के features को demonstrate करने में या फिर gameplay moment को capture करने में इन सम्में आप इसका प्रियोग easily ले सकते हैं और सबसे अच्छी बात इसके लिए आपको अपना budget खर्च करने की जुरूत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये एक free tool है और इसको use करना भी काफी आसान है जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, इसके लिए आपको click करना है, start recording पर, जब आप इसको पहली वार start करेंगे तो आपको इसके launch reflection को install करना होगा, ये one time की process है, और ये काफी छोटा सट tool है, जिसका size करीब एक पॉंड 2 MB का है जब ये आपके system पर install हो जाएगा, तो आप इसका easily प्रियोग कर पाएंगे download होने के बाद, आप इसको open कीजिए, तो ये आप इसका setup start हो जाएगा, जिसमें ज़दा समय नहीं लगेगा अब ये आप देख सकते हैं, ये आप अपडेट हो रहा है, अपडेट होने के बाद, ये आप ये launch हो जाएगा जैसे कि आप देख सकते हैं, ये अभी screen को full screen में record करेगा, आप चाहें तो इसको अपने साब से adjust कर सकते हैं, आप इसके size को simple से छोटा बड़ा कर सकते हैं या फिर आप यहां से अपने साब से recording size को set कर सकते हैं, जैसे कि यहां पर मैंने अपना terminal open कर लिया, और मैं अकिवल C terminal को record करना चाहता हूँ तो आप इसकी मदद से इस window को record कर सकते हैं, बाकी जो screen है यह record नहीं होगी, आप देख सकते हैं, अभी यहां पर recording size set हो चुका है आपको यहां पर और भी कई options मिलते हैं, कि आप इसको कौन से size में record करना चाहते हैं, आपको यहां पर कही तरके preset size मिलेंगे, या आप यहां पर अपना custom size भी set कर सकते हैं इसके साथ ही आप यहां से set कर पाएंगे, कि आपको system sound या microphone की sound record करनी है, या दोनों की sound record करनी है यह option भी आपको यहां पर मिल जाएगा, साथ ही आप यहां से webcam को भी record कर सकते हैं, तो आपके screen recording के साथ webcam भी यहां पर record होता रहेगा आपको यहां पर recording की और वी कई settings मिल जाएंगी, यह देकि दूस्तों, यह recordings की settings है, यह basic setting है, आप यहां पर set कर सकते हैं, कि recording start करने से पहले countdown start होना चाहिए, या जैसे recording start हो, तो beep की आवाज आनी चाहिए, recording की boundary show होनी चाहिए, या नहीं, recording tool वर आना चाहिए, या नहीं, या आपको mouse का style क्या रखना है, जिससे कि यहां पर mouse cursor highlight होता रहेगा, audio की quality कैसी रखनी है आपको, वो भी अपना से set कर सकते हैं, video setting कैसी करनी है, वो सब अपना से set कर पाएंगे, जैसे कि आपको किस bit rate के अंदर record करना है, frame rate क्या रखनी है, codec कौन सा use करना है, mode कैसा रखना है, कि आपकी priority कौन सी है, performance या quality या फिर अपने पर balance को select कर सकते हैं, video format आपको कैसा रखना है, वो भी अपना से set कर पाएंगे, तो जो भी आप format select करेंगे, यह उसी video format के अंदर file save होगी, आपको नहीं पर कई popular video formats मिल जाएंगे, इसके साथ ही आपको नहीं पर general setting भी मिल जाएं कौन सा shortcut set करना चाते हैं, वो आप यहां से set कर सकते हैं, और जो आपकी video file बनेगी, वो video file कहाँ पर save होनी चाहिए, वो भी आप यहां से set कर पाएंगे, यहां पर यह default path दे रखा है, यह आप इसको change करना चाते हैं, तो आप इसको यहां से change कर सकते हैं, यह सब set करने के recording start कर दी है, और आप देख सकते हैं, यहां पर countdown start हो चुका है, और जैसे यहां पर recording start होगी, तो यहां पर beep की sound भी आएगी, यह देखिए, अभी यहां पर recording start हो चुकी है, नीचे यहां पर यह toolbar आ चुका है, इसकी मदद से आप यहां पर recording को pause कर सकते हैं, stop कर सकते हैं, timer भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा, कि यह recording के length कितनी हो गई है, वो भी आप live देख पाएंगे, तो भी आपने जो recording area set किया है, आप इसमें कुछ भी करेंगे, वो सब record होता रहेगा, साती आपको यहाँ पर यह toolbox मिल जाता है, जो लोग video tutorial बनाते हैं, या software को demonstrate करते हैं, presentation बनाते ह आप live recording में इनका use कर सकते हैं, यहाँ पर आपको कई तरह के tool मिल जाएंगे, जिनका आप यहाँ पर size set कर पाएंगे, उनका color set कर पाएंगे, जैसे कि यहाँ पर मैंने यह arrow select कर लिया है, अभी मैं इसको recording के दोरान use कर सकता हूँ, यह देखिए, आप इसको इसको इस तरह से use कर पाएंगे, तो ऐसे आपको यहाँ पर कई सारे tools मिलेंगे, जैसे कि आप अपनी बात को और भी बतर तरीके से समझा पाएंगे, जैसे कि देखिए, यह highlighter है, आप recording के दोरान कुछ भी highlight करना चाहते हैं, तो आप इसके मतर से उसको highlight कर सकते हैं, तो आपको यहाँ पर कई toolbox मिलेंगे, जिनका आप live यह use कर पाएंगे, और यह सब record होता रहेगा, जैसे कि देखिए, यहाँ पर मैंने यह text टाइप कर दिया, तो आप इस तरह से toolbox का प्रियोग कर सकते हैं, जो कि आपके video tutorial बनाने में काफी help करेगा, अब यह आप इसको जैसे ही stop करेंगे, तो आपने असाब से set कर सकते हैं, जैसे कि देखिए, आप यहाँ से video को save कर सकते हैं, या फर अपनी recording को cloud stories पर upload कर सकते हैं, या किसी के साथ share कर सकते हैं, साथ ही आपको यह start point और end point मिलेगा, तो आप जितने भी recording use करना चाहते हैं, आप इसको अपने असाब से adjust कर सकते हैं, बा दौरान टूली use किये थे, वो भी यहाँ पर show हो रहे हैं, तो आपको इस recording में से, यतना part save करना है, आप इसको यहाँ से set कर लीजे, उसके बाद कलिक कर दीजे, save button पर, आपको यहाँ पर save के दो option मिलेंगे, आप इसकी GIA file बना सकते हैं, या फिर आप इसको video file में save कर सकते ह तो जैसे भी आपने यहाँ पर video setting की है, यह उस format के अंदर save हो जाएगी, और अभी आप देख सकते हैं, यह file save हो चुकी है, जो भी आपने folder set किया था, यह उस location पर save हो जाएगा, तो हैना यह काफी आसान टूल, जिसका use करके आप आसानी से, आपने screen को record कर सकते हैं, यह दे आप इस online recorder का use नहीं करना चाते, तो आपको यहाँ पर एक और advanced screen recorder मिल जाता है, जिसका नाम है aqua, आप इसको यहाँ से download करके, अपने system पर install कर सकते हैं, इसको मैं अपने system पर पहले से install किया हुआ है, पर यह एक paid version है, यह के अंदर आपको कुछ limitations मिलती है, जैसे कि आप इस screen recording के कई advanced option मिलेंगे, जैसे कि यह देखिए दोस्तो, यह सारी video recorder के option है, आप यहाँ से set कर सकते हैं, कि आपको कितनी screen size record करना है, साथ ही अपने system sound के साथ, microphone को भी record कर सकते हैं, जिसमें कि आपको noise cancellation का feature भी मिलेगा, जैसे कि आपकी voice और भी clear आएगी, इसके साथ ही आपको इसके अंदर और भी advanced setting मिलेंगी, जो कि आपको इसके online version के अंदर नहीं मिलती, यह देखिए दोस्तो, यहाँ पर काफी सारी settings हैं, जिनका use करके आप और भी बहतर तरीकी से record कर पाएंगे, video और screen recording के अलावा, आपको यहाँ पर audio recorder भी मिल जाता है, जो कि cable audio को ही record करेगा, आप किसी particular window को ही record करना चाते हैं, तो इससे केवल वो ही particular window record होगी, तो यह भी इसमें काफी बड़ी अप feature दे रखा है, इसके साथ ही आप यहाँ से अपने webcam के साथ भी recording कर सकते हैं, जिसमें आपको कई अंदा features मिलेंगे, साथ ही आप यहाँ से अपने iOS या Android device को भी record कर सकत हैं, यदि आप इस screen recorder का use करके अपने काम को आसान बलाना चाते हैं, तो इसकी link आपको description में मिल जाएगी, आप वहाँ से इसको check कर सकते हैं, तो बताई दोस्तों यह जानकर यह आपको कैसी लगी, यदि आपको वीडियो पसंद आया, तो वीडियो को like जरूर कीजेगा, औ और यदि आपका ethical lacking और cyber security में interest है, तो आप मेरे cybertube.net और techchip.net website को budget कर सकते हैं, आपको इन website पर मेरे काफी सारे tutorial वीडियो मिलेंगे, यहां से आप इसके बारे में काफी कुछ सीख पाएंगे, और यदि आप इस channel को पहली बारी देख रहे हैं, तो चैनल को subscribe जरूर कीजे तो वी के लिए मैं आपसे जाच चाहूंगा, जल्दी ही मुलकात होगी, ऐसी कसने वीडियो के अंदर, नमस्कार